जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। तो देखिए, 10 तारीख को जैसा कि आपको पता है rajasthan के अंदर बजट पेश होने वाला था। rajasthan के सभी युवा ये उम्मीद लगाकर बैठे थे कि इस बजट के अंदर वैकेंसीज का पिटारा खुलेगा, लेकिन पिटारा तो नहीं खुला, लेकिन एक पिटारे की एक झलक दिखा दी गई कि हम 1 लाख वैकेंसी हर साल पूरी करने वाले हैं और उसमें से बताया गया कि 30,000 वैकेंसी पे काम चल रहा है और 70,000 वैकेंसी इस साल आपकी पूरी की जाएगी। अब वो किस तरह से की जाएगी, अगर उसके बारे में पूरा विवरण, पूरा क्लासिफिकेशन करके बता दिया जाता कि किस किस विभाग में कितनी वैकेंसीज है और कितनी वैकेंसीज निकाली जानी है और किस किस डेट को निकाली जानी है, अगर ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाती तो पूरा जो माइंड सेटअप है बच्चों का वो क्लियर हो जाता। क्योंकि पिछले काफ़ी टाइम से जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी बताई जा रही है वो बताई जा रही है शिक्षा विभाग के अंदर। अब शिक्षा विभाग की अगर हम बात करें तो इसके अंदर भी थर्ड ग्रेड की वैकेंसी सबसे ज़्यादा बताई जा रही है, फिर सेकंड ग्रेड और फिर फर्स्ट ग्रेड। और पिछले 1-2 साल से युवा, जितने भी rajasthan के युवा हैं जिन्होंने बीएड कर रखा है, वो 2 या 3 बार कोचिंग्स कर चुके हैं, ऑफलाइन कोचिंग कर चुके हैं, कई लोग यहाँ पर ऑनलाइन कोचिंग कर चुके हैं, कई लोग जो है वैकेंसी के इंतज़ार में, मान लीजिए किसी की फाइनेंशियल हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, कुछ लोग यहाँ पढ़ा रहे हैं, कुछ लोग कुछ और जॉब कर रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पर इतनी कंडीशन ख़राब है कि उन्हें दो-दो जगह जॉब करना पड़ रहा है, तो वो जैसे ही वैकेंसी आने वाली होती है, उम्मीद होती है, तो वो सोचते हैं कि अब हम एक जॉब छोड़ दें या फिर अब हम पढ़ाना छोड़ दें, और या कोई प्राइवेट जॉब अगर कर रहा है फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब होने की वजह से, तो वो प्राइवेट जॉब छोड़ दे और एक बार अपनी वैकेंसी के लिए प्रिपरेशन करे। तो उसके मन में ये भी संशय है कि आखिर वैकेंसी कब आएगी। तो ये चीज़ अगर सरकार क्लियर कर देती तो वो युवा आज परेशान नहीं होता। अब वैकेंसी कब तक आएगी, कितनी आएगी, ये भी उसके माइंड में पूरी तरह से कन्फ्यूज़न बना हुआ है। और कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि अपना कोर्स भी करके बैठ चुके हैं एक एक दो दो बार, और फिर भी वैकेंसी आने का नाम नहीं ले रही है। आखिर वैकेंसी कब तक आएगी? क्या ये जो वैकेंसी है ये युवाओं के साथ एक धोखा है या उनके लिए एक मौका है? देखिए, वैकेंसी जो है वो कितनी आएगी, कब आएगी, इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। और आप 10 जगह जाएंगे, 10 चैनल्स पर देखेंगे, आपको कहीं पर भी कोई क्लियर डेट नहीं बता पाएगा, क्योंकि क्लियर डेट खुद सरकार नहीं बता पा रही है तो कोई चैनल वाला या कोई भी बड़े से बड़ा टीचर वो कैसे बता पाएगा, आप बताइए। और अगर आप मेरा वीडियो देखने के बाद भी 10 जगह और देखेंगे वीडियो कि कोई तो बताए कि आखिर वैकेंसी कब आएगी। और वैकेंसी जो है फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड की वैकेंसी की अगर मैं बात करूं तो वैकेंसी तो खाली है, पद खाली हैं, लेकिन सरकार के ऊपर है कि सरकार कब उन वैकेंसीज को निकालेगी। अब देखिए, मैं आपको क्लियर तरीके से बता दूं कि इस साल ये वाला सत्र तो आपका चालू हो चुका है, तो इस सत्र के अंदर वो वैकेंसी भरी भी नहीं जानी है। अब सरकार को भी पता है कि हमें इस साल वैकेंसी भरनी नहीं है, तो इसीलिए वो इस साल आपकी वैकेंसी नहीं निकाल रहे हैं। अब दूसरी बात और समझिएगा, यहाँ पर उन्हें 2025 वाले सेशन के लिए भी वैकेंसी नहीं भरनी है। अगर उन्हें 2025 वाले सेशन के लिए भर्ती करनी होती तो अभी तक आपकी वैकेंसी निकल चुकी होती। क्योंकि देखिए, जब टीचर की वैकेंसी निकलेगी तो थर्ड ग्रेड की वैकेंसी हो गई, आपकी सेकंड ग्रेड की वैकेंसी हो गई और आपका फर्स्ट ग्रेड की वैकेंसी हो गई। थोड़ा लंबा टाइम लगेगा इसमें। जैसे आज वैकेंसी निकलेगी तो पाँच छः महीने के बाद आपका एग्ज़ाम होता है और अभी वैकेंसी निकलने के कोई आसार नहीं है, क्योंकि पहले से ही यहाँ पर जो शिक्षा विभाग है या rajasthan के अंदर काफ़ी सारे एग्ज़ाम जो हैं वो पेंडिंग पड़ी हुई हैं। पहले तो वो एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाए और उसके बाद आपकी नई वैकेंसी के एग्ज़ाम चालू होंगे, क्योंकि rajasthan के अंदर जो है स्टेट गवर्नमेंट है तो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर थोड़ा सा वैकेंसी का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा स्लो चलता है बजाय सेंटर के। तो इसीलिए आप मानकर चलिए कि 2025 के सेशन के लिए भी आप टीचर नहीं बनने वाले हैं अगर वैकेंसी आती है तो। अगर वैकेंसी अभी आती है एक महीने दो महीने बाद तो आप ये मानकर चलिए 2025 के अंदर आपका एग्ज़ाम होगा और फिर उसके बाद रिज़ल्ट आएगा, फिर आपकी लिस्ट बनेगी। तो काफ़ी सारे काम जो है वो करते करते अगर वैकेंसी अभी आ भी जाती है तो 2026 के अंदर जो 2026 का जो सेशन चालू होगा आपका जुलाई से, उस सेशन के लिए आपको यहाँ पर नामांकित किया जाएगा। तो ये आप मानकर चलिए कि वैकेंसी आपकी अभी डिले भी हो सकती है। डिले होने का मतलब है इतना डिले भी नहीं होगी कि 2025 के एंड में आएगी वैकेंसी आपकी। अभी जुलाई चल रहा है, जुलाई आधा जा चुका है, हो सकता है वैकेंसी आपकी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक आपको देखने को मिल जाए। हो सकता है जुलाई में ही देखने को मिल जाए, हो सकता है अगस्त में देखने को मिल जाए, हो सकता है सितंबर में देखने को मिल जाए। लेकिन एग्ज़ाम आपका 2025 के मिड में ही होगा, यानी कि 2025 के मार्च अप्रैल के बाद ही आपका एग्ज़ाम हो पाएगा, उससे पहले एग्ज़ाम आपका नहीं होगा किसी भी हालत में। ये बात भी आप मानकर चलिएगा। जब एग्ज़ाम आपका मार्च, अप्रैल, मई, जून में होगा तो उसके बाद आप खुद समझ सकते हैं कि 2025 का जो सेशन चालू होगा जुलाई से, उसके लिए आपको नहीं बुलाया जाएगा। तो वैकेंसी का अभी किसी के पास भी कोई डेट नहीं है। आप चाहे 50 वीडियो देखिए दिन में, चाहे 100 वीडियो देखिए, कहीं पर भी किसी के पास कोई डेटा नहीं है। तो इसीलिए जब तक वैकेंसी नहीं आ जाती आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। जितना आप पढ़ पा रहे हैं उतना पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपने कहीं से ऑफलाइन कोचिंग कर रखी है तो अपने नोट्स को रिवाइज़ करते रहिए, अपनी बुकलेट को पढ़ते रहिए, अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट रखिए। और साथ ही साथ एक चीज़ और कीजिएगा, अगर आप कहीं पर प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो उसे मत छोड़िए। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब है तो आप जॉब करते रहिए। जिस दिन वैकेंसी आ जाए, अभी आप अपने जॉब के साथ ही 3 से 4 घंटे अपनी स्टडी को दे दीजिए और जो बचा हुआ टाइम है आपका, बाकी का जो बचा हुआ टाइम है वो अपनी जॉब को दे दीजिए। अभी जिस दिन वैकेंसी आ जाए तो आप अपने जॉब का या तो टाइम कम कर लीजिएगा, अपनी जॉब को पार्ट टाइम कर सकते हैं अगर आपके लिए पॉसिबल हो तो। और अगर आपके लिए पॉसिबल ना हो और आप चाहते हैं कि आप टीचर ही बने या आप चाहते हैं कि आप जो है किसी गवर्नमेंट जॉब में ही जाएं, तो फिर उस टाइम पर आप जॉब को छोड़कर पूरी तरह से फोकस होकर तैयारी कीजिएगा। तो इसीलिए ये मेरा मेनली वीडियो था फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के लिए कि आपकी वैकेंसी कब तक आएगी। तो इस मायाजाल में बिल्कुल मत रहिएगा कि आपकी वैकेंसी अभी आ जाएगी और 2025 में आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, तो ऐसा नहीं होने वाला है। मैंने आपको क्लियर तरीके से चीज़ें बता दी हैं। फिर भी आपका कोई डाउट हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।